नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी मोबाइल ऐप के बारे में बताने वाला हूँ। कभी भी आपको इमरजेंसी में पैसों की आवश्यकता पड़ जाए, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों अक्सर आपने देखा होगा, कोई भी इंसान कितना भी पैसे वाला हो, गरीब है या अमीर है, कभी भी किसी को भी पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है। ऐसे में आपने कई बार नोटिस भी किया होगा कि अगर आपको पैसों की ज़रूरत पड़ जाए तो सबसे पहले आप देखते हैं कि आपका कोई खास व्यक्ति जो आपको पैसे दे दे, आप उससे संपर्क करते हैं, अपने जो भी आपके रिलेटिव हैं, रिश्तेदार हैं, उनसे आप बात करते हैं। और ऐसे में आपने कई बार देखा होगा कि अगर आप किसी से उधार मांग रहे हैं तो दोस्तों आपको कोई उधार भी नहीं देता है। यानी कि सबसे पहले वो सोचता है कि यार अगर हमने इसको पैसा उधार दे दिया तो पता नहीं हमारा पैसा कब मिलेगा। कई बार अगर कोई खास व्यक्ति है तो आपको पैसा दे भी देता है, पर वो भी दोस्तों ये कोशिश करता है कि कम से कम पैसा जाए। और ऐसे में अगर आपको ज़रूरत ज़्यादा है तो आप परेशान हो जाते हैं। पर आज की इस वीडियो को देखने के बाद आपको परेशान होने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों आपने देखा है कि अगर आप बैंक से जाते हैं पैसा लेने के लिए, आप बैंक में लोन लेने के लिए जाते हैं, तो बैंक में दोस्तों आपसे बहुत सारी कार्रवाई करानी पड़ती है, आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट देने पड़ते हैं। और इसके साथ-साथ कई बार तो ऐसा होता है कि भाई अगर आपकी जो है अच्छी साख नहीं है तो आपको कुछ गिरवी भी रखना पड़ सकता है। पर आज मैं आपको जो मोबाइल ऐप बताने वाला हूं, यहां पर आपको सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर दो डॉक्यूमेंट चाहिए दोस्तों। आपके आधार कार्ड चाहिए, पैन कार्ड चाहिए और इसके साथ-साथ आपके किसी भी भारतीय बैंक में खाता होना चाहिए, यानी कि बैंक अकाउंट होना चाहिए। अगर तीन चीज़ आपके पास है तो आप घर बैठकर कम से कम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपये का तुरंत लोन पाँच मिनट के अंदर ले सकते हैं। अभी दोस्तों मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ पर आप देखो आपके सामने है दोस्तों, कम से कम एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपये तक का आपको तुरंत लोन मिल जाएगा। दोस्तों जब आप इस ऐप पर आएंगे, अब इस ऐप पर आना कैसे है, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे लिंक पर क्लिक करोगे आप पहुंच जाओगे अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में। वहां पर जाकर आपको ऐप को इंस्टॉल करना है और उसके बाद दोस्तों मोबाइल नंबर डालकर आपको KYC कंप्लीट कर लेनी है। KYC में आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह देना है, इसके साथ साथ बैंक का खाता नंबर देना है, बस इसके अलावा आपको कुछ देने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखें, सबसे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जब आप यहाँ पर आते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है कि भाई आप KYC करो। KYC क्या होता है, आधार कार्ड पैन कार्ड के बेसिस पर KYC होती है। KYC मतलब नो योर कस्टमर, अपने कस्टमर की जानकारी, भाई आपका आधार नंबर क्या है, पैन कार्ड नंबर क्या है, आपका क्या नाम है, आपके पापा का क्या नाम है, कहाँ पर रहते हैं, इस जानकारी को KYC बोलते हैं। ठीक है, KYC आपने कर ली, यहाँ पर आपको एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये का तुरंत लोन मिल जाएगा। कैसे मिलेगा, यहाँ पर आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे और अप्लाई पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे मेरे केस में तो यहाँ पर मुझे बीस हज़ार रुपये तक का लोन ऑफर हो रहा है, पर आपको शुरू में एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार के बीच लिमिट शो होगी अगर आप KYC कर लेते हो। ठीक, आधार कार्ड पैन कार्ड लगाते हो, इसके अलावा कुछ नहीं करते हो। पर अगर आप थोड़ी सी और एक्स्ट्रा जानकारी दे देते हो, मान लो आपको जरूरत है भाई एक से पंद्रह हज़ार की, तो आप इसमें ले लो। आपको लगता है कि नहीं भाई आपकी ज़रूरत ज़्यादा बड़ी है, आपको तो पाँच हज़ार कम से कम और मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का लोन चाहिए, तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों कम से कम पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपये आपके सामने हैं।
यहाँ पर आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे आपके सामने पूरी डिटेल आ जाएगी। अभी यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, आपको देखने को मिलेगा कि जो मैं आपको बता रहा था एक लाख रुपए, उस अमाउंट को आपको यहाँ पर डालना है, ठीक है। यहाँ पर चलिए मान लो मेरे को दस हज़ार की ज़रूरत है, तो एक दो तीन चार मैंने यहाँ पर डाल दिया, दस हज़ार रुपये हो गए। दस हज़ार में कितना बताया है कि मेरी जो महीने का ब्याज जाएगा वो टू पॉइंट फोर परसेंट जाएगा, ढाई परसेंट से कम जाएगा। अभी आपको बताऊंगा प्राइवेट में अगर आप किसी से पैसा उधार लेते हैं दोस्तों तो कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ तीन परसेंट और मैक्सिमम पाँच परसेंट, और कई बार तो ऐसा है कि बहुत से लोग दस परसेंट महीने पर भी दोस्तों पैसा उधार लेते हैं प्राइवेट में। तो पाँच परसेंट तो नॉर्मली है दोस्तों, पाँच परसेंट पर तो लोग मैक्सिमम लेते ही लेते हैं। तो भाई उससे अच्छा है कि यहाँ पर आप टू पॉइंट फोर परसेंट पर ले लो, ठीक है। आप तीन ही परसेंट मान लो, पर किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, घर बैठे पैसा मिलेगा। यहाँ पर आप देखो दस हज़ार है तो दस हज़ार रुपये अगर आप लेते हैं तो यहाँ पर आप देखो अगर आप एंटर पर क्लिक करेंगे तो पूरी डिटेल आ जाएगी कि भाई दस हज़ार रुपये जो हैं वो आप यहाँ पर तीन महीने के लिए ले सकते हैं या छः महीने के लिए ले सकते हैं। ब्याज आपको बताया है टू पॉइंट फोर परसेंट रहेगा और यहाँ पर आपकी किस्त भी बता दी कि भाई आप ले लो दस हज़ार रुपये, तीन हज़ार सात सौ चौंसठ रुपये की जो है आपकी किस्त पड़ेगी तीन। ऐसे ही अगर आप छः महीने के लिए लेंगे तो यहाँ पर आपकी जो किस्त है वो एक हज़ार नौ सौ पचास रुपये महीने की पड़ेगी, ठीक है। मतलब किस्तों में ये पैसा आपको वापस करना है। अब यहाँ पर देखो मान लो किसी व्यक्ति को ज़्यादा पैसा चाहिए, मैं यहाँ पर जो हूँ पचास हज़ार कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए तो पचास हज़ार भी ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप पचास हज़ार ले लो। यहाँ पर अगर आपको लगता है नहीं मुझे तो एक लाख रुपये चाहिए पूरा, तो यहाँ पर दोस्तों आप जो है एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, एक लाख रुपए भी ले सकते हो। चलिए छः महीने के लिए अगर कोई एक लाख रुपए लेता है तो उसकी जो किस्त जाएगी वो उन्नीस हज़ार पाँच सौ तीन रुपये की जाएगी, ठीक है, आपके सामने है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ नहीं करना, फिर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपल जानकारी देनी है। अब आपको जो जानकारी देनी है आप खुद सोचोगे कि यार इतनी जानकारी देने मात्र से पैसा मिलता है, बिल्कुल इतनी जानकारी से पैसा मिल जाता है। देखो क्या क्या देना है, यहाँ पर बताया गया है कि आपको लोन का पर्पस, भाई आप जो लोन ले रहे हैं वो क्यों ले रहे हैं, तो यहाँ पर आप टिक करेंगे और टिक करने के बाद बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे कि भाई आपको दवाई मेडिकल के लिए चाहिए, बिजनेस शुरू करने के लिए चाहिए, सैलरी डिले हो गई, हाउस की रिपेयर कराना है, एजुकेशन के लिए, वेंडिंग, फूड या इमरजेंसी में लोन चाहिए, तो आपको जिस पर्पस से चाहिए वो सिलेक्ट करेंगे। आगे पूछा गया है कि भाई ठीक है नेक्स्ट वाले ऑप्शन में कि आप ये बताएं कि आपकी शादी हुई है या नहीं हुई है, तो अगर शादी हो गई है तो मैरिड लिख दें, नहीं हुई तो सिंगल कर दें, इतना हो गया। उसके बाद दोस्तों आपसे एजुकेशन लेवल पूछा जाएगा कि भी आप टेंथ पास हो या ट्वेल्थ पास हो या बैचलर हो, मास्टर डिग्री है या आप जो है डॉक्टरेट हो, क्या हो, वो आपको जानकारी देनी है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा हाउस टाइप, ठीक है, कि भाई आपका अपना घर है तो यहाँ पर आपका अपना घर है तो अपना लिख दें, रेंट पर रहते हो, पेरेंट्स का है या रिलेटिव का है, किसका है, वो यहाँ पर आपको मेंशन करना है। उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर पूछा गया ऑक्यूपेशन कि भाई आप कहीं पर नौकरी करते हो, सैलरीड हो, या आप सेल्फ एम्प्लॉय हो, खुद का आपका कोई दुकानदारी है या कोई काम करते हो, या आप स्टूडेंट हो या हाउस वाइफ हो, यानी कि घर में रहने वाली कोई महिला है, ये आपको दोस्तों यहाँ पर जो है टिक लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है कि भाई आप जो पैसा कमाते हो रेगुलर है या नहीं, फिर आप जिस फील्ड में काम करते हो कितने साल से काम कर रहे हो, आप क्या काम करते हो यहाँ पर आप लिखेंगे, आप किस फील्ड में काम करते हो ये लिख देंगे, आपकी जॉब क्या है वो लिख देंगे, मंथली आप कितना पैसा कमाते हैं वो लिख देंगे। और यहाँ पर पूछा गया है कि आपकी जो पैसे हैं वो महीने की किस तारीख में आते हैं, आपका जो बैंक है वो सेविंग अकाउंट है या करंट अकाउंट है, यहाँ पर टिक करना है। आपको लोन क्या पहले आपने कभी लिया है तो यस करेंगे, नहीं लिया तो नो करेंगे। ईमेल एड्रेस एक यहाँ पर देना है और यस यहाँ पर आप यस आई कन्फर्म पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपका ये जो पैसा है आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। तो इतना आसान तरीके से इस ऐप पर आपको जो है दोस्तों लोन मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इतना कुछ आपको करना है। बैक करके मैं आप दिखा दूँ दोस्तों, यहाँ पर आधार कार्ड पैन कार्ड के बेस पर आपको 1 लाख रुपये तक का लोन मिलता है। तो आप घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको इस ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट्स बॉक्स में मिलेगा और जब भी आपको इमरजेंसी पड़े आप यहाँ पर लोन ले सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।